Welcome everybody और मेरे दोस्तों, आज हम एक नई जर्नी शुरू करने जा रहे हैं जिसका मेन मकसद है कि हम फिजिक्स की ट्रू ब्यूटी को सबके साथ साझा कर सकें। फिजिक्स बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक जॉयफुल सब्जेक्ट है, but because of some factors हम इसे एंजॉय नहीं कर पाते। तो मेरा मेन मकसद यही है कि इसे एंजॉयबल बनाऊँ और जितनी भी इक्वेशंस है, फॉर्मूले हैं, इसे जस्ट एज मैथमेटिक्स की तरह ना देखते हुए हम देखें कि वो फॉर्मूले में हो क्या रहा है, मतलब वो क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो काम कैसे कर रहे हैं, like look through the equations, ठीक है। और जैसे ये तो भैया ने कहा है फील करवा देंगे, तो हम भी उस काबिल है ही कुछ अंश तक कि हम भी फील करवा सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। तो आज मैं एक थर्मोडायनेमिक्स के टॉपिक से स्टार्ट करने जा रहा हूँ। बहुत सारे टॉपिक्स हैं बट मैंने सोचा इसी से स्टार्ट करते हैं बिकॉज अभी हमारे थर्ड सेमेस्टर बीएससी का चल रहा है, तो हम ये टॉपिक पढ़ रहे हैं इन डेप्थ में, तो इसी के साथ शुरू करते हैं। इसमें एक क्वेश्चन है जो बहुत बार पूछा जाता है, that is derive the work done in isothermal and adiabatic process. तो हम वही करने जाएँगे, लेकिन इस बार सिंपली नहीं करेंगे। हम देखेंगे कि वो इक्वेशंस में क्या शो कर रही है, क्या रिप्रेजेंट कर रही है, वो फिजिकली कैसे हम उसे देख सकते हैं, like not just equations but practically. So let's get started with thermodynamics. Thermodynamics, that is motion of heat, movement of heat, heat in motion. Thermo means heat, dynamics मतलब मोशन। और इसमें हम करेंगे Work Done in आइडो, हम्म, लिख देते हैं भाई, Work Done in isothermal, in this the temperature remains constant of the gas and the isothermal and adiabatic process. इसमें हमारी टोटल हीट सिस्टम की कांस्टेंट रहती है, एक्सचेंज नहीं होती, ठीक है। तो सबसे पहले तो Work Done के लिए जो नेसेसरी चीज़ है वो है जो हम फॉर्मूला लिखते हैं Work Done equal to P D V. इसी से हम दोनों इक्वे-, दोनों इक्वेशंस को डराइव करते हैं दोनों प्रोसेस के लिए। लेकिन कभी सोचा ये Work Done equal to P D V कैसे आया, इसे हम कैसे एक तरह से सोचो कैसे समझ सकते हैं फिजिकली, ट्रू सेंस में, प्रैक्टिकली। अगर तुम इसे सोच पा रहे हो that is well and good, और अगर नहीं तो अब हम वही करने जा रहे हैं। हम देखेंगे इक्वेशन आई कैसे। और जिनको सिर्फ इन चीज़ों से मटेरियल मतलब है कि कैसे डराइव होगा, so you can skip just about 2 और 3 minutes ahead. Other than that, all of you who are trying to understand this, let's get to it. Work Done equal to PdV. तो चलो इसके लिए पहले मानते हैं हमारे पास एक सिलेंडर है, नहीं क्यूब मानते हैं, इसमें ज़्यादा इजीली समझा पाऊंगा, वैसे सब इजी है। एक क्यूब है, ये हमारा पिस्टन है, ठीक है, इसमें हमारा लगा है एक पिस्टन, नीचे कर देता हूँ थोड़ा सा, ठीक है, इसकी हाइट अभी एच है, पिस्टन की हाइट, ठीक है, और इसके अंदर गैस भरी हुई है, बहुत सारे पार्टिकल्स हैं, टुक, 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 ठीक है। और अब ये सारे मोशन, ये सब एक मोशन में, जिगजैग मोशन में, ब्राउनियन मोशन, मोशन कहते हैं। तो कोई इससे टकरा रहे हैं, बाउंस बैक कर रहे हैं, फिर टकरा रहे हैं, मोमेंटम चेंज हो रहा है, ठीक है। तो जैसे ये पार्टिकल है, ये इससे टकराया तो इस पर कुछ फोर्स लगी होगी अपवर्ड, ठीक, और ऐसे इतने सारे तो सब पे इस पर फोर्स लग रही है। अब सोचो इस पिस्टन पे फोर्स लगेगी तो क्या होगा, ये ऊपर को जाएगा because of the power of this gas. और यही एक तरह से Work Done है कि गैस ने इस सिस्टम में वर्क करा और ये पिस्टन उठ गया। तो ये पिस्टन अब यहाँ से उठ के यहाँ आ गया, बनाता हूँ, पहले यहाँ पे था, ठीक है, अब ये यहाँ पहुँच गया, ठीक है, ये हाइट हो गई, मैं डी एच लिख लेता हूँ, इतना हाइट बढ़ गया, पिस्टन इतना ऊँचा हुआ, ठीक है, तो इतनी चीज़ें हमारा एक्स्ट्रा बढ़ा है, ठीक है। ये तो ये डायग्राम तो समझ आ गया। अब हम चलते हैं अपने एक अलग कंसेप्ट पे, जो हम नॉर्मली लिखते हैं, क्या Work Done हमारी काइनेमेटिक्स में क्या लिखते हैं, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। अब इसी इक्वेशन से हम इस चीज़ में जाएँगे, बट हमें थोड़े से ट्रांसफॉर्मेशन करने पड़ेंगे। अब फोर्स क्या होता है, फोर्स होता है हमारा प्रेशर इनटू एरिया, ठीक है, बिल्कुल वही चीज़ तुमने मैजिक ट्रिक देखी होगी, प्रेशर हम इसे लिख सकते हैं pressure equal to force per unit area. तो तुमने देखा होगा कि गुब्बारों को भी कील पे ठोको तो नहीं फटता, वो हम भी वो कील से बनी हुई चीज़ों पे खड़े हो सकते हैं, लेट सकते हैं, ठीक है, वो इसी इक्वेशन पे चलता है, pressure equal to force per unit area, क्योंकि एरिया ज़्यादा हो जाता है तो फोर्स का प्रेशर कम हो जाता है, जिसकी वजह से हम नुकीली चीज़ों पे भी खड़े हो सकते हैं अगर वो बहुत ज़्यादा है और सरफेस एरिया बड़ा है, ठीक है। तो यहाँ से मैं सिंपली एक चीज़ ले रहा हूँ, मैं force equal to P into A ले रहा हूँ, तो मैं ताकि मैं यहाँ पे फोर्स की जगह प्रेशर इंटू एरिया लिख सकूँ। तो pressure into area into displacement, अभी डी लिखते हैं। अब आते हैं यहाँ पर, देखो अगर मैं पूछूँ कि पिस्टन कितना डिस्प्लेस हुआ तो तुम मुझे क्या आंसर दोगे, डी एच, क्योंकि पहले इतने पे था, अब इतना चेंज हुआ तो डिस्प्लेसमेंट तो ये हुआ डी एच। तो यही मैंने लिखा pressure into area into D H, simple. अब ये जो मैंने क्यूब लिया था, ये पूरा बक्सा, मान लो कुछ ऐसा होगा, ड्राइंग उतनी अच्छी है नहीं बट ठीक है, तो इसकी वाली जो लेंथ है मैंने इसको एल लिया, चलो ठीक है, और ये ब्रेथ भी, तो वॉल्यूम क्या होता है क्यूब का, एल बी एच, ठीक है। तो समझ लो पहले इतना वॉल्यूम था, लेकिन बढ़ा कितना वॉल्यूम, ये डी एच हाइट बढ़ी ना तो उतना वॉल्यूम पूरा बढ़ गया। तो एल इंटू बी तो हमारा एरिया होता है, ये फ्लोर का एरिया, तो ये तो सेम ही रहेगा, एरिया इंटू बढ़ा कितना, मुझे चेंज से मतलब है, ठीक है, तो वो बढ़ा डी एच, तो मैंने एच की जगह लिखा है डी एच, कितना बढ़ा, तो ए इंटू डी एच मेरा कितना आ गया, ये आ गया मेरा डी वी। डी वी से मतलब है चेंज इन वॉल्यूम, पहले तो वॉल्यूम था एल बी एच इतना, अब उसमें चेंज कितना हुआ, बढ़ा कितना, ए इंटू डी एच इतना वॉल्यूम।
तो इसलिए मैंने लिखा A into D H equal to D V change in volume. तो ए इंटू डी एच यहाँ पर भी है, ए इंटू डी एच हमारा डी वी है, पी इंटू डी वी यहाँ से आती है हमारी ये इक्वेशन जो हम लिखते हैं, work done equal to pressure into change in volume. ठीक है, I hope कि क्लियर हो गया होगा बिल्कुल इस डायग्राम से। कोई डाउट हो तो पूछ लेना कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा मेन इक्वेशन डराइव हो गई, work done equal to pressure into change in volume. ये हमारा फिजिकली हम कैसे देख सकते हैं उसे। तो इतना काम अब रब करते हैं। अब करते हैं अपना मेन काम, that is work done in isothermal process, वो निकालते हैं। तो जो हमने Work Done का फॉर्मूला ड्राइव करा था पी डी वी, ये तो हो गया हमारा। अब ये डी वी हमारा change in volume V one to V two, तो मैं लिख देता हूँ पी इंटीग्रेट करना है, मतलब कितना वो हुआ, तो V one to V two D V. अगर वैसे यार वो डायग्राम हटाना नहीं चाहिए था, बट देखो ये इससे प्रैक्टिकली भी देख सकते हो। मानो पहले पिस्टन यहाँ पे था ना, ठीक है, तो ये था पूरा वॉल्यूम we one, और बाद में क्या हुआ, गैस की वजह से जब पिस्टन ऊपर हुआ तो पिस्टन यहाँ चला गया था, ठीक है, ठीक है, तो वॉल्यूम इतना एरिया बढ़ गया। तो ये जब पूरा है ये हमारा we to है, we one यहाँ से लेके यहाँ तक बढ़ा है वॉल्यूम, ठीक है, इतना पूरा वॉल्यूम। तो ये हमारा है change in volume D V, V one से we to के लिए इसलिए इंटीग्रेट कर रहे हैं we one से we to, ठीक है। तो Work Done ये आ गया। और एक परफेक्ट गैस इक्वेशन होती है, तुमने देखा होगा, उसे हम लिखते हैं P V equal to N R T. N होता है हमारा नंबर ऑफ मोल, तो अगर मैं यहाँ पे एक मोल के लिए बात करूँ तो मेरा पी वी हो जाएगा आर टी के equal, P V equal to R T, और यहाँ से मेरा P equal to R T upon V हो जाएगा। तो मैंने वही करा, पी की जगह लिखा मैंने R T upon V, R T upon V, V one to V two D V. अब आर टी कॉन्स्टेंट है, आर हमारा गैस कांस्टेंट, टी हमारा एब्सोल्यूट टेम्परेचर, तो आर टी तो बाहर आ गया क्योंकि दोनों कांस्टेंट है। V one V two D V upon V, और डी वी अपॉन we क्या है हमारा, सिंपल सा इंटीग्रेशन है ट्वेल्थ क्लास वाला सिंपल। इसे मैं ऐसे लिख दूँ D x upon x, V की जगह एक्स मान लिया अभी, तो डी एक्स अपॉन एक्स का लॉग होता है लॉग एक्स, ठीक है, it's that simple. D x upon x equal to log x, ये कांस्टेंट भी आता है, बट यहाँ पे हम कांस्टेंट का यूज नहीं करते because that is not important for us, ठीक है। तो मेन है हमारा log x, d x upon x equal to log x. तो वहीं पे यह होगा, अब यहाँ पे डी वी अपॉन we है तो हमारा लॉग we हो जाएगा। Work Done equal to R T V one to V two log V, ठीक है। अब इधर आते हैं और अपना करते हैं Work Done equal to R T V one to V two log V, यही है ना इक्वेशन। तो अब हम इसे वैल्यू सब्सटीट्यूट करते हैं वी टी की जगह। इसमें क्या होता है, अपर बाउंड माइनस वो हो जाता है। तो देखो आर टी इंटीग्रेशन में log V two minus log V one, ये हो गया। और लॉग की प्रॉपर्टी होती है अपनी log A minus log B equal to log A upon B, तो work done equal to R T log V two upon V one, ये है हमारा फॉर्मूला। अब इसे एक दूसरा रिप्रेजेंटेशन होता है वो करते हैं। यहाँ पे जो हमारा लॉग होता है ना, जब हम नॉर्मल इंटीग्रेशन करते हैं तो हमारा लॉग ई में होता है, बेस ई होता है। अब इसे हम बेस टेन में चेंज करते हैं तो उसके लिए ये हमारा हो जाता है, जब ई से टेन में चेंज करते हैं तो पूरी इक्वेशन 2.303 से मल्टीप्लाई होती है, ठीक है। तो ये होता है हमारा 2.303 R T log ten V two upon V one. और ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम बेस चेंज करते हैं लॉग का, और कोई स्पेशल रीज़न नहीं है। इसका मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, वो मैथमेटिकल रीजन है, वो करेंगे कि बेस चेंज कैसे होता है, ठीक है। तो ये है मेन फॉर्मूला हमारा 2.303 R T log log V two upon V one. तो बाद में जितना वॉल्यूम था अपॉन पहले वाला वॉल्यूम, इसको आर टी से मल्टीप्लाई करें, ये हमारा होता है work done in isothermal process. तो यहाँ तक एकदम क्लियर है ना, आई होप सो। तो अब तुम इसे कभी भूलोगे नहीं, क्योंकि तुमने इसे बिल्कुल रियल लाइफ में देखा है कि कैसे कंप्रेशन और कैसे क्या हो रहा है पिस्टन के अंदर। और मैं हो सके तो इसका एक मॉडल बनाऊंगा दिखाने के लिए प्रैक्टिकली। तब तक के लिए ये देखो, और अब अगला स्टार्ट करते हैं। ओके, लेट्स रब इट। इस क्वेश्चन के सेकंड पार्ट पे चलते हैं, that is work done in an adiabatic process, ठीक है। तो इसे कैसे निकालते हैं, तो सबसे पहले तो एक चीज़ बता दें कि इसमें हम P V equal to N R T वाला फॉर्मूला यूज़ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इसमें हमारा टेम्परेचर कांस्टेंट नहीं रहता है Adiabatic प्रोसेस में, वो चेंज हो सकता है। इसलिए हम पहले तो जो बेसिक चीज़ है वो तो सेम ही रहनी है, work done equal to P D V. और अब तुम इमेजिन कर सकते हो ऐसा क्यों, क्योंकि सिलेंडर को तो ऊपर ही जाना है, एक्सपेंड ही होना है, वॉल्यूम ही बढ़ना है, तो इसलिए work done equal to P D V, ठीक है। लेकिन इसके बाद का प्रोसेस सेम नहीं होगा, यहाँ पे ये तो लिखा, लेकिन यहाँ पे एक दूसरी चीज़ होगी। जैसे वहाँ पे हम P equal to R T लिख रहे थे ना, यहाँ पे हम लिखेंगे पी वी की power gamma equal to constant. अब ये सिर्फ Adiabatic प्रोसेस में ही कांस्टेंट रहता है, और ये क्यों आता है ये भी हम देखेंगे, बट दूसरी वीडियो में, ठीक है। इसमें हम इसको एज इट इज लेके चलते हैं, पी की power gamma equal to constant. तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं पी को लिख सकता हूँ के अपॉन वी की पावर गामा, या फिर पी इक्वल टू के वी की पावर माइनस गामा, क्योंकि जब ये ऊपर जाता है तो एक्सपोनेंट में नेगेटिव साइन आता है, ठीक है। ये हो गया, तो मैंने लिख दिया work done equal to P की जगह के वी की power minus gamma D V, ठीक है। अब मैंने इसको इंटीग्रेट करा, वॉल्यूम के तो बाहर आ गया क्योंकि कांस्टेंट है, इंटीग्रेट करा मैंने कहाँ से कहाँ तक, V one to V two volume पर चेंज हुआ है, ठीक है। तो यही हुआ मेरा वी की power minus gamma D V, ठीक है। अब ये सिंपल इंटीग्रल है जो हम ट्वेल्थ में करते थे, करा होगा अभी तुम लोगों ने, ठीक है। क्या होता है हमारा, मान लो ये v को x मान लिया और गामा को n, समझ लो x की पावर माइनस एन है, तो इसका इंटीग्रल क्या होगा, x की power minus n plus one upon minus n plus one. Same चीज यहाँ पर है, बस यहाँ पे x की जगह v है, मैंने इजी करने के लिए बता दिया, ठीक है। We one we to, तो v की पावर माइनस गामा के लिए क्या होगा, देखो v की power minus gamma plus one upon minus gamma plus one, ये हो गया, ठीक है। अब इसको कर देते हैं वैल्यू सब्सटीट्यूट, we one से वी तक के लिए इंटीग्रेट, ठीक है। तो मैं गया तो क्या हुआ, पहले मैंने लिखा we to की power minus gamma plus one upon minus gamma plus one minus V one की power minus gamma plus one upon minus gamma plus one. अब माइनस गामा प्लस वन दोनों में कॉमन है तो मैं उसे एक साइड लिख लूंगा, ठीक है। तो देखो work done equal to K upon minus gamma plus one, ठीक है। और अंदर क्या बचा था हमारा, we to की power minus gamma plus one minus V one की power minus gamma plus one, ठीक है। अब देखो हमारे यहाँ पे ऊपर क्या टर्म्स बनी, work done equal to K V two minus gamma plus one minus K V one minus gamma plus one, ठीक है, के पूरे से मल्टीप्लाई हो गया और नीचे दोनों के कॉमन में तो है ही माइनस गामा प्लस वन, ठीक है। ये यहाँ तक हम पहुंच गए। अब इसके बाद एक प्रोसेस आती है जिसे हमें थोड़ा सोचना पड़ता है कि कैसे करें, तो let's see कैसे करेंगे, बहुत ईजी है, हम डिटेल में समझाएंगे। और ये स्टेप होता है जो बुक में ओवरराइट होता है, उसमें डिटेल में नहीं बताया होता कैसा होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम जानते हैं कि इसे कैसे चेंज करें। जैसे मैंने लिखा था पी वी, हमारा पी वी की पावर गामा कांस्टेंट होता है, तो उसी तरह हम कह सकते हैं इस प्रोसेस में सबका, जैसे पी वन we one भी कांस्टेंट होता है और पी टू we to भी कांस्टेंट होता है, ठीक है, और ये दोनों आपस में भी इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, जैसे पी टू we to की पावर ये इक्वल टू कांस्टेंट है ना, गामा मतलब गामा मतलब ठीक है, पी टू we to की power gamma equal to constant होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, मैं पी टू को लिख सकता हूँ के अपॉन we to की पावर गामा, ठीक है, और ये इंप्लाई करती है कि जो के की power V two minus gamma, ठीक है, समझ रहे हो, एक ही चीज़ है, ये बस ये ऊपर चला गया तो माइनस हो गया, माइनस गामा, ठीक है।
अब इसे हटाओ, ये आ गया ना। तब देखो मैं दोनों साइड अगर मैं कर दूं पी से मल्टीप्लाई, ठीक है, वी से मतलब we to से, इधर भी we to से मल्टीप्लाई करा, इधर भी we to से मल्टीप्लाई कर दिया। दिख रहा है ये बॉर्डर? और I guess no नहीं दिख रहा होगा ना, चलो दोबारा से इधर कर देता हूँ। हम्म, तो यार सॉरी थोड़ा सा एरर हो रहा है, ज़्यादा साइड में चला गया था मैं। अब मैं इसे इधर ही लिख देता हूँ। हाँ, P two V two equal to P two equal to K, तो इससे मुझे पता चला P two equal to K V two के पावर माइनस गामा। फिर मैंने दोनों साइड we से मल्टीप्लाई करा, ठीक है, तो इधर बन, बन गया मेरा P two V two equal to K V two की power minus gamma plus one, क्योंकि we to से सेम वो है फैक्टर है तो पावर में ऐड हो जाता है। तो मैं देखो ये जो टर्म है इसकी जगह ये दोनों इक्वल है, तो यहाँ पे देखो क्या है K V two minus gamma plus one, K V two minus gamma plus one, तो मैं इसकी जगह पी टू we to लिख सकता हूँ, ठीक है। तो मैंने लिखा इधर Work Done इक्वल टू इसकी जगह P two V two, P two V two, और सेम इसी तरह करोगे, यहाँ पे अगर तुम वन लिख दो, वी वन पी वन, इसकी जगह we one, यहाँ पे भी तुम मल्टीप्लाई कर दोगे we one से, ठीक है, बस तुम we one change करोगे तो तुम्हें मिल जाएगा फाइनल आंसर, सेम चीज़ यही, सेम यही मिलेगा, ठीक है। तो ये हमारा आ जाएगा पी वन we one, ठीक है, upon minus gamma plus one, यही है हमारा Work Done in an adiabatic process. और एक दूसरा एक्सप्रेशन होता है इसी को लिखने का, वो भी देख लेते हैं क्या होता है। वो सिंपल यही होता है, इस पूरी टर्म को माइनस माइनस ऊपर नीचे कर देते हैं माइनस लगा के, ठीक है। तो इसमें माइनस लगाएंगे दो ऊपर नीचे, ठीक है, तो इक्वेशन में चेंज नहीं आएगा बट वो टर्म्स बदल जाएंगी। अब मैंने माइनस लगाया ऊपर नीचे तो वाली टर्म पॉजिटिव हो जाएगी, वाली नेगेटिव, तो बन जाएगा P one V one minus P two V two, और नीचे अभी गा-, माइनस गामा प्लस वन है, तो तब क्या होगा, ये माइनस गामा वाला पॉजिटिव टर्म हो जाएगा और प्लस वन माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों इक्वली इक्वल एक्सप्रेशन है, इनमें कोई डिफरेंस नहीं है, बस टर्म्स अब चेंज हो चुका है साइन दोनों का, ठीक है। तो ये दोनों इक्विवेलेंट है और यही है हमारा Work Done in adiabatic process. तो कैसा लगा, इजी है ना? एंड और मैं सोच रहा हूँ कि तुम सब लोगों भी इसे विजुअलाइज कर पाओगे और इजीली इसे एग्जाम में लिख पाओगे। तो अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय। Welcome everybody और मेरे दोस्तों, आज एक नई जर्नी शुरू करने जा रहे हैं जिसका मेन मकसद है कि हम फिजिक्स की ट्रू ब्यूटी को सबके साथ शेयर कर सके। मेरा मेन मकसद यही है।